सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और साथ ही बेल आइकन प्रेस करके ऑल पर सेट कर दीजिए हमारे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि Airtel Sim Ka Internet कनेक्शन नहीं चल रहा है तो इस प्रॉब्लम को हम कैसे फिक्स करेंगे। तो गाइस, अगर आप भी जानना चाहते हो कि एयरटेल का सिम आपके पास है और Airtel Sim के अंदर इंटरनेट नहीं चल रहा है तो हम इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स करेंगे, अपना जो डेटा है उसे अपने फ़ोन में कैसे चलाएंगे। तो गाइस, अगर आप भी जानना चाहते हो तो फिर इस वीडियो को देखते रहिए। तो गाइस, आपके पास एयरटेल का सिम सिम कार्ड है और उसके अंदर जो है नेटवर्क नहीं चल रहा है, आपका डेटा है वो भी ऑन है और गाइस आपका जो डेटा प्लान है वो भी यहाँ पर आपके फ़ोन में अवेलेबल है, फिर भी जो है आपके फ़ोन में इंटरनेट का जो नेटवर्क है वो नहीं आ रहा है। ऊपर की साइड में देख तो यहाँ पर आपको जो कोई भी ई या फिर फोर जी प्लस या फिर एच प्लस ऐसा कुछ भी यहाँ पर शो नहीं हो रहा है। आपका जो भी यहाँ पर इंटरनेट का जो नेटवर्क रहता है वो यहाँ पर आपको शो नहीं हो रहा है। सिर्फ आपका मोबाइल का नेटवर्क आ रहा है लेकिन इंटरनेट का जो नेटवर्क है वो यहाँ पर नहीं आ रहा है। तो ऐसे में गाइस कैसे आप जो अपना इंटरनेट ठीक करेंगे या फिर कैसे अपने फ़ोन में इंटरनेट चलाएंगे, तो फिर इस वीडियो को देखते रहिए। तो गाइस सबसे पहले इसके लिए आपको करना क्या होगा, गाइस जाना होगा अपने फ़ोन की सेटिंग के अंदर। और गाइस फ़ोन की सेटिंग में आने के बाद यहाँ पर गाइस आपको क्या करना होगा, आपको जो है यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा SIM card and mobile network. तो यहाँ पर क्या करना होगा, आपको किसी फ़ोन में सिम कार्ड लिखा होगा, किसी में जो है मोबाइल नेटवर्क लिखा होगा, तो जहाँ किसी में कनेक्शन भी लिखा होगा। तो गाइस क्या होगा कि जहाँ पर भी आपको सिम कार्ड है नहीं मोबाइल नेटवर्क या फिर कोई भी जो कनेक्शन का आपको ऑप्शन लिखा हुआ देखने को मिलेगा, मोबाइल नेटवर्क हो, सिम कार्ड हो, सिर्फ कनेक्शन हो, ऐसा कुछ भी दिखाई दे तो उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको सिम कार्ड और यहाँ पर नेटवर्क का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। अब गाइस यहाँ पर आपको क्या करना है, अगर आपके पास दो सिम कार्ड है तो यहाँ पर जिस भी सिम कार्ड के अंदर आपको जो है नेटवर्क चेक करना है, मतलब एयरटेल का सिम कार्ड जहाँ पर भी हो उसे आपको सेलेक्ट कर लेना। तो चलिए गाइस, मेरे पास एक जियो का सिम कार्ड है और एक एयरटेल का सिम कार्ड है, तो हम एयरटेल के ऊपर क्लिक करेंगे। एयरटेल के ऊपर क्लिक करने के बाद एक तो यहाँ पर सिम भी टर्न ऑन है और गाइस यहाँ पर सबसे ऊपर एडिट सिम नेम, तो यहाँ पर सिम नेम एडिट कर सकते हो, एडिट सिम कार्ड नेम है तो ये हमारे काम का नहीं है। तो अब नीचे की साइड में यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा एक्सेस पॉइंट नेम। तो हम गाइस क्या करेंगे, access name access point name के ऊपर हम क्लिक करेंगे। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद एक तो यहाँ पर हमारा जो एक्सेस पॉइंट है वो देख सकते हो एयरटेल एमएमएस सेलेक्ट किया हुआ, ठीक है ना। तो यहाँ पर गाइस एयरटेल के अंदर इंटरनेट कनेक्शन के लिए यहाँ पर जो एमएमएस वाला यहाँ पर जो है जो वीपीएन है अपना एपीएन है वो सेलेक्ट नहीं होता। यहाँ पर जो है Airtel G P R S dot in वाला जो आ, जो रहता है यहाँ पर जो एक्सेस पॉइंट वो यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना होता है। तो यहाँ पर तो सिर्फ हमारे फ़ोन में एक ही यहाँ पर जो है एपीएन है। तो अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसे जो यहाँ से हम रीसेट कर लेंगे। तो यहाँ पर जैसे ही हम रीसेट के ऊपर क्लिक करेंगे उसके बाद एक तो यहाँ पर जो है रीसेट होगा, हमारा जो एपीएन होगा वो रीसेट हो जाएगा। रीसेट होने के बाद हमारा जो G P R जीपीआरएस वाला जो अपना रहेगा एपीएन वो यहाँ पर आ जाएगा। उसके बाद उसे हम जो डिफ़ॉल्ट में सेट करेंगे और उसके बाद यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर हमारा जो मोबाइल ऑफिस है उस ऊपर की साइड में और नीचे की साइड में यहाँ पर देख सकते हो Airtel G P R S dot com, ठीक है ना। तो यहाँ पर ओके पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर क्या होगा कि हमारा जो एपीएन रहेगा वो यहाँ पर जो है सेट हो जाएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर अभी फ़िलहाल जो नेटवर्क चला गया है, यहाँ पर नेटवर्क फिर से आएगा, उसके बाद यहाँ पर हम जो है अपना जो दिखा लेंगे। देख सकते हो यहाँ पर नेटवर्क आ चुका है। अब गाइस यहाँ पर ऊपर की साइड में देख सकते हो यहाँ पर फोर जी जो है यहाँ पर आ चुका है। अब यहाँ पर फिर से हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ एक्सेस पॉइंट के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हो मोबाइल ऑफिस और Airtel G P R S dot com यहाँ पर जो है हमारा एक्सेस पॉइंट यहाँ पर जो है सेट हो चुका है। अब गाइस हमारे फ़ोन में जो है इंटरनेट कनेक्शन यहाँ पर ऑन हो चुका है। आप देख सकते हो हमारा जो इंटरनेट कनेक्शन है यहाँ पर ऑन है, ऊपर की साइड में फोर जी लिखा हुआ है। तो चलिए अब यहाँ से बैक आते हैं। बैक आकर भी मैं यहाँ पर आपको जो है बता देता हूँ। तो देख सकते हो यहाँ पर जो है हमारा एयरटेल का जो है यहाँ पर देख सकते हो एयरटेल लिखा हुआ और हमारा जो डेटा है वो ऑन हो चुका है। डेटा पहले भी ऑन था लेकिन यहाँ पर गाइस जो है यहाँ पर मुझे फोर जी लिखा हुआ देखने को नहीं मिल रहा था। तो चलिए अब गाइस हम क्या करते हैं अपने यूट्यूब में चलते हैं और यहाँ पर आपको जो यूट्यूब ओपन करके बता देता हूँ कि इंटरनेट कनेक्शन वाकई चल रहा है कि नहीं चल रहा है, ठीक है ना। तो चलिए गाइस यहाँ पर हम यूट्यूब को ओपन करते हैं। अब गाइस यूट्यूब ओपन करने के बाद यहाँ पर देख सकते हो हमारा जो यूट्यूब है यहाँ पर ओपन हो चुका है। चाहे अब यहाँ पर हम कोई भी वीडियो प्ले करेंगे तो वीडियो हमारा जो यहाँ पर प्ले हो जाएगा। तो इस तरह से गाइज अगर आपके फ़ोन में भी एयरटेल सिम कार्ड का जो इंटरनेट कनेक्शन है वो यहाँ पर नहीं चल रहा है, आपके फ़ोन में जो डेटा नहीं चल रहा है, इंटरनेट नहीं चल रहा है, तो इस प्रॉब्लम को आप इस तरह से जो है फिक्स कर सकते हो। तो गाइज अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।